दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए टीम क्लासेज चैनल को और घंटे के निसान को दबाएगे और बहुत ही ज़्यादा इजी वे में बताऊंगी और साथ में आपको हिंदी एक्स्प्लिनेशन भी करती चलूंगे ठीक है ताकि आपको चीज से समझ में आएगा तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं ठीक है दोस्तों माई हेवें का मतलब होता है मेरा स्वर्ग ठीक है माई मतलब मेरा हेवें मतलब स्वर्ग तो रविंद्रना टैगोर जी द्वारा जो लिखा गया है माई हेवें मेरा स्वर्ग ठीक है तो देखें सेंट्रल आइडिया आप देखते हैं My Haven by Ravinda Nahd Tagore is an inspiring poem. तेक है. इसमें कहार है कि Ravinda Nahd Tagore जो है Ravinda Tagore जी द्वारा मेरा स्वर्ग एक प्रेरा दायक कविता है inspiring poem, यानी प्रेरा दायक कविता है In it the poet gives the picture of an ideal idea of his dreams यानि के रहा है कि इसमें कभी इन इड़ पोईट यानि इसमें कभी अपने सपनों की आदर्स ठीक है आदर्स बहारत की तस्वीर देते हैं यानि अपने सपनों की आदर्स बहारत की तस्वीर देते हैं इसमें कह रहे हैं, इसमें कभी कहते हैं, रविन्ना टैगोड जी, कि वह भगवान से प्रात्ना करते हैं, he prays to God, कि उसके देश के जो लोग हैं, his country, ठीक है, उसके देश के जो लोग हैं, should be fearless and brave, वो क्या हूँ, वो नीडर हूँ, ठीक है, be fearless, यानि नीडर हूँ और उसके दोस्तों, knowledge should be free for all in the country, knowledge कि यहां पर बात कर रहे हैं, कह रहे हैं, देश में सभी के लिए ज्यान जो है, मुफ्त होना चाहिए, ठीक है, free for all in the country, देश में सभी के लिए ज्यान जो है, knowledge जो है, वो क्याने चाहिए, मुफ्त होनी चाहिए, free होनी चाहिए, there should not be narrow consideration of caste, creed language, etc, जाती, पंत और भासा, आदी के संकिरण जो है, etc, यानि आदी के जो संकिरण है, जो विचार है, वो नहीं होने चाहिए, ठीक है, नहीं होने चाहिए, the people of should be guided by reason and not by blind beliefs, लोगों को कारण से, ठीक है, जो reason होता है कारण, उससे निर्देशित होने चाहिए, guided यानि निर् अंद विश्वाब से, blind beliefs, ठीक है, blind beliefs, यानि अंद विश्वाब से, they should be progressive in outlook, ठीक है, उन्हीं अपने दृष्टी कोण जो है, outlook है नहीं होता है, दृष्टी कोण, ठीक है, उन्हीं अपने दृष्टी कोण में प्रजर्टी शीर होना चाहिए, कि उनकी दृष्टी कोण प्रयास करना चाहिए, ट्राइ करना चाहिए, उके, डिस शुड बी blessed with freedom, उन्हीं सुवतंतरता के लिए आशिरवाद दिया जाना चाहिए, उन्हीं सुवतंतरता के लिए क्या दिया जाना चाहिए, आशिरवाद दिया जाना चाहिए, ठीक है, blessed रहने होता है, आशिरवाद फ्रीडम यह नहीं होता है स्वातन दर्दा ओके तो दूस्तो माई हेवेन का यह सेंटर आडिया था हिंदी एक्स्पिनेशन के साथ मैंने आपको बताया है अच्छे से तो आई होप वीडियो पसंद आयोगा और समझ में आया होगा दूस्तों अगर वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक केजिएगा और कमेंट शेशन में बताएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा और चैनल को सब्सक्राइब करना में दिलेगा थाइंक्यू